हाई दोस्तो स्वागत है आप सभी कार रुट्वेजर यूट्यूब चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को टॉप फोर सर्वाइवल गेम्स के बारे में बताऊंगा 1GB और 2GB RAM वाले फोन्स के लिए तो गाइस यह गेम से स्पेशली 1GB और 2GB RAM वाले फोन्स के लिए हैं तो प्लीज इस गेम को आप पजी मॉइल या फिर फोर्टनाइट के साथ कंपेर मत किजेगा तो विदाओ फॉर्दर दिले लेस्स के स्टार्ड़िट नमर फोर में मैंने पपजी मॉइल लाइट को रखा यह सुपर हिट गेम पपजी मॉइल उसका लाइट वर्जन है और इस गेम का साइज है लगबग 350MB का तो गाइस इस गेम को नमर फोर में रखने का कारण दोस्तों यह है कि यह गेम नो डाउट एक खाफी अच्छा गेम है इसका गेम प्ले भी हूब हूब अबजी मॉइल की तरह ही है लेकिन दोस्तों इसमें प्राब्लम्स बहुत है जैसे कि इसका ग्राफिक्स कुछ खास नहीं है नॉर्मल तरह का ग्राफिक्स है हो सकता है आने वाले अप्राफिक्स में हमें अच्छा ग्राफिक्स देखने को मिले उसके लाव दोस्तों इसमें हमें फीचर्स भी बहुत ही कम देखने को मिलता है इसमें आपको सिर्फ क्लासिक मोड देखने को मिलेगा उसके अलावे एक war mode देखने को मिलेगा वो war mode भी ठीक से start नहीं होता है और दूसरा problem दोस्तों ये है कि ये game को अभी तक globally launch नहीं किया गया है दो एक countries में ही इस game को launch किया गया है वैसे ये game खेलने में बड़ा अच्छा है बड़ा मज़ा आता है जब आप खेलते हो तो जो बड़ा अला PUBG जो लोग miss करते हैं जिनके पास 1GB और 2GB RAM फोन से वो खेलना चाते हैं PUBG Mobile लेकिन इस game से ये game वो खेल के थोड़ा सा संतूस हो सकते है क्योंकि ये game भी पूरा का पूरा फिल देता है PUBG Mobile वाला तो नो डाउट ये game काफी अच्छा है तो इसलिए इस game को मैंने नमर फॉर में रखा है नमर फॉर में रखने का कारण अगर ये game globally launch होता या फिर graphics थोड़ा बहुत ओर ठीक होता था साथ ये number one में होता लेकिन कुछ reason है जैसे कि मैंने आप लोग को बताया graphics कुछ खास नहीं है features कम है उसके उपर globally launch नहीं हुआ तो इसी वज़े से इस game को मैंने 4 number पे रखा है अगर इस game को इस list में नहीं रखता तो unfair होता तो इसलिए ये game no doubt बढ़िया है बस कुछ चीजे improved होना बहुत जरूरी है तो ये PUBG wild light जो है number four position में है अब बढ़ते हैं number three position में तो क्या आप संतूस है number four position में PUBG wild light को देख के ये भी बताना comments में प्लीज number three भी रखा है मैंने hopeless land को इस game को आप Google Play Store से free में download कर सकते हो तो इस game का size लगबग सारे 300 या fit 400 MB के around तो ये है game का lobby game में आपको 3 या 4 तरह के mods देखने को मिलेगा एक है battle royale mods जिसमें आप 100 people से एक साथ खेलोगे जो बंदा last में बचेगा वोई जीतेगा एक है bloody mode, एक है bloody battle mode एक है bloody circle mode ओकि ये एक war mode की तरह है एक और mode है जो बहुत जल्दी आने बाला है theater mode, ओके, यहाँ पे आप lobby में तो यहाँ पे आपको बहुत सारे characters देखने को मिलेगा हर characters का एक अपना अपना animation से जैसे के आप देख सकते हो ये इस तरह के characters आपको PUBG wild light में नहीं देखने को मिलता है ये game भी सारे 300 MB का है और PUBG wild light भी सारे 300 MB का है इसके लावा दोस्तों आप weapons भी check कर सकते हो कौन-कौन सा weapons के पास कौन-कौन से यानि के power से मतलब क्या इसका shooting range है क्या इसका accuracy है ये सारे चीज़े आप check कर सकते हो lobby से ही और भी बहुत सारे अच्छे चीज़े है इस game में जब आप game खेलोगे तो बहुत सारे नए गाडिया और gameplay भी ठीक था कि अभी आप लोग एक चोड़ा सा gameplay दिखा देता हो इसमें ओके तो दोस्तो ये है इस game का gameplay gameplay के मामले में दोड़ाउट PUBG wild light से बहुत जादा पीछे है लेकिन फिर भी मैंने इसको number 3 में रखा PUBG wild से आगे तो इसलिए कि ये game lag free है जब मैंने इस game को खेला तो मुझे मैसुस हुआ कि इसमें बिलकुल भी lag नहीं है और main चीज़ दोस्तो यही होता game में अगर आप बहुत अच्छा बहुत तगड़ा आप game बनाते हो लेकिन game खेलते समय बहुत जादा lag करता है तो फायदा क्या ऐसा game खेलने में तो ये game मुझे लगा कि ठीक ठाक है, normal है, lag free है और ping भी normal रहता है तो मुझे ऐसा लगता है कि इतना बैकार game भी नहीं है तो इसी वज़े से मैंने इसको number 3 पे रखा, अगर आपको ये चीज ठीक लगा तो भी comment में बताएगा दोस्तों तो ये gameplay है इस game का, तो अब move on करते है number 2 में number 2 में रखा है मैंने Crossfire Legends को इस game को बनाया, Tencent वालो ने यानि कि जिस company ने PUBG Wild game को बनाया है, उसी company ने इस game को बनाया है, तो इस game का size है लगबख 750 या फिर 800 MB के राउंड, ये game भी आप free में Google Play Store से डाउलोड कर सकते हो, तो game का home screen आप देख सकते हो, तो ये पूरी तरह से Counter-Strike का याद दिलाता है, सबसे best और मुझे भूद ही ज्यादा पसन आया इस game का lobby, तो इसमें आपको बहुत सारे modes देखने को मिलेगा, जैसे कि Battle Royale, okay, उसके लावा Mutant, उसके लावा दोस्तो, rank by rank, यानि कि अपने rank के हिसाब से आप बंदों के साथ मुकाबला कर सकते हो, सबसे best जो mode है, इसमें दोस्तो, वो PvP mode है, उसका gameplay, चोटा सा gameplay आप लोगों को दिखाऊँगा, बहुत ही ज्यादा मस्त है, पुरी तरह से counter strike वाला feeling देता है, तो ये game का home screen है दोस्तो, यहाँ पे आप अपने ranking चेक कर सकते हो, inventory में जाके guns में चेक कर सकते हैं, कौन-कौन Jen's में कौन-कौन से equipment लगते हैं, और भी बहुत सारे आप चेक कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे mission से वो भी चेक कर सकते हो, कौन-कौन से आपने complete किया, क्या कि आप clam कर सकते हो, इसके अलावब दोस्तों से बहुत सारे इवेंट्स होते अपने कारक्टर्स वगरा भी चूश कर सकते हो तो गाइस मैं आप लोगों को जल्दी से एक PvP PvP मोड का गेमपले दिखा देता हूँ ज्यादा लंबा नहीं खेंचके इस वीडियो को के तो दोस्तो ये है PvP मोड का गेमपले आप देख सकते हूँ गेमपले कितना मस थे और Counter-Strike वाला फिलिंग देता है अगर आपने इस गेम को अभी तक डाउनलोड नहीं किया या अभी तक नहीं खेला अपने फोन में तो आप ज़रूर एक बार ट्राइ कीजिए ये गेम खेल के आपको बड़ा मज़ा आने वाला है क्योंकि बहुत सारे आपको इसमें फीचर्स मिल जाएंगे जैसे कि Battle Royale हुआ जैसे कि ये PvP मोड हो गया इसके अलावो और भी बहुत सारे इसमें मोड से तो खेलने में पूरी तरह से ये गेम आप लोग को मज़ा आने वाला है और गूगल प्ले स्टोर से आप लोग इस गेम को फ्री में डाउनलोड कर सकते हो ये मेरे ख्याल से नमबर टू पोजिचन में एकदम फीड़ बेड़ता है तो बढ़ते हैं नमबर वण पोजिचन में कौन सा गेम है, let's find out नमबर वण पोजिचन में है आप सभी लोग का चहिता गेम फ्री फायर, जी हाँ दोस्तों ये गेम बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, 1GB और 2GB रैम अले फोन के यूजर्स के साथ, तो गूगल प्ले स्टोर में इस गेम को लगबग 100 million से ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड किया है और इसका rating भी है 4.5 out of 5 तो आप लगा सकते हो कितना popular और कितना बढ़िया गेम है 450 MB का ये गेम है और यकीन कीजे, इतना 450 MB के 450 MB में इतने सारे features कोई भी developers या कोई भी games में आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा तो ये जो number one position है ये completely deserve करता है free fire ओके तो इसमें आप लोगों को बहुत सारे features देखने को मिल जाएंगे जैसे कि अलग अलग तरह के characters पहले मेरे को ये game ज्यादा पसंद नहीं आया था लेकिन जैसे जैसे में थोड़ा बहुत इस game को खेलने लगा तो उसके बाद मेरे को ये game काफी ज्यादा पसंद आया इसके लावर इसके graphics भी मेरे को पसंद आने लगे इसमें आपको बहुत सारे characters बहुत सारे features बहुत सारे modes देखने को मिलता है तो no doubt ये deserve करता है number one position तो guys आप बताईए कि क्या free fire number one position deserve करता है और मुझे नहीं लगता है इसका gameplay आप लोग को दिखाने की जूर्थ है क्योंकि आप लोगों ने ये game को कभी नगभी तो खेला है अगर आप 1GB और 2GB RAM वाले phone यूज करते हो तो guys ये था top 4 survival games 1GB और 2GB RAM वाले phones के लिए और जैसे के मैंने वीडियो के शुरुआत में आप लोगों को बताया था इस game को आप compare मत कीजेगा PUBG Mobile और Fortnite के साथ क्योंकि वो game उन game का size होगा लगबग 2GB के around तो वो top 5 games 2GB से अबव phone के लिए भी मैं बनाऊंगा बहुत जल्दी लेकिन फिल्हाल आप इस video को enjoy कीजे और प्लीज दोस्तो अगर आपको ये video पसन आया तो प्लीज प्लीज लाइक कीजे और इस video में like का target रखते 2000 I hope आप लोग कर दोगे बहुत जल्दी और दोस्तो अगर आप लोगों ने ये इन में से कोई game आप लोग try करना चाहते हो तो Google Play Store से आप लोग download करके try कर सकते हो So that's it guys, thanks for watching this video, have a great day, bye bye, मिलते अगले वीडियो में